आप आप नमस्कार दोस्तों जैसा कि आपका कमेंट आ रहा था कि मुझे नो लखा मगा देरे उस गाने पर जो भी वारेसंस बजेंगे पूरा देखेंगे तभी हम सभी को अच्छे से जो है प्लैंग और वह एडिटिंग हमें जो है मिल जाएगी तो आईए हम सबसे पहले इसमें जो पहला सिंबल टाइप बज़ता है बड़ा विग तो देखिए तो इसको आपको स्टार्ट में बीट करने जह हम सभी गाने को सुनेंगे तो आपको अन्भव होगा यह जो है आपका इस बाक्स में लगा हुआ है इसके बाद म Сब्स to happen करना यह देखिये हैं था तो इसके वादा रिदा में होता है जो कि वेश्टन टाइप में बसता है वेस्टन टाइब में तो वह मैंने इसको पूरा बनाया है जो भी बसता है मैंने फ्राज किया है depends देखिए दुस्तों का पहला वारते गुंगरू का बीड के तो आईए अब हम इसकी प्लेंग देख लेते हैं अलग अलगात होकी ताकि हम सभी को प्लेंग करने में असानी रहे कि लिफ्ट और रॉइट वाला सिस्टम न रहे कि आप लेट से बजाते हैं देखिए दुस्तों यह कि प्लेंग से एप लीजिए दुनाओ से बजाते बन जाएगा देखिए दूस्तों थोड़ी दिर के लिए हम डिले आप करते हैं ताकि साउंड के लिए रा सके कि जो भी मतलब वीट कर रहे हैं देखिए दूस्तों तो अब हम दूसरे हांत की प्लेंग देखते हैं दूसरा हांत हमारा कैसे चलेगा डिले आट कर लिया है देखे दोस्तों दूसरा ह לעत हमारा कैसे चलेगा थोड़ा ध्यान सकते देखिएगा दोस्तों वीडियो के मत गलेगा तभी अच्छे से सुन्में आएगा थ्यान देजिएगा कैसे हो रहा है हो अब हम एक भाथ फिर दोनों हथे को साथ में चला कर लेते कर लेते हैं दोस्तों इसके बाद आपका जो है दूसरा मतलब आता है मान के जले कि कहरवा पैटर ने या जो भी आप कहले जिए भोलक तौला जब बज़ता है तो इसमें आपको मैंने परकसन बीट उसके लिए बनाई है इसमें जो कि आपको बीट करना है इसमें फ्यूच लगा हुआ है कवासा कह सकते हैं या चोग कह सकते हैं और इसको बीट करना देखें दूस्तों कैसे या फिर आप दूसरी हिसाब से बजा सकते हैं मतलब का बांगो इसमें लगा सकते हैं जो बांगो होता है देखें कैसे कि दोस्तों यह समझेगा कि यह पैज को समझ में नहीं आ रहा है यह परकसन पैज नहीं कि यह कि अदि कवर करने में जो है टाइम ज्यादा लगता है और पाइच काफी सारे बनाने वी तो इसलिए मैंने इसमें और नहीं कि इसको को मोड देना इसमें कैसे हैं इसने आपको मॉड देना को मतलब ही आपको कलगा रॉल करना है इसमें भी पीट करना है और इसे बाद आप गया अब लूट के लिए लोट के अगया है आफ तो मतलब कि आपको जोए धफ करने के लिए। वेट करने के लिए आपको यह बता दिया एक्जेम्प़ जैंपेल के लिए जैंचा आता है तो जब करने को को सुनेंगे तो आपको अच्छे सिन्वों होगा और इसके बाद जो भी मतलब लास्ट में जब बसता है थाफी टाइब मतलब दोला तो उसके साथ परकसन हमें कैसे बीट करना के वह गुरू में यह आप देख लीजिए देखे दोस्तों तो उम्हेदे दोस्तों की प्रेंग हम सभी को समझ में आये होगी और जो भी इसमें डफ बीड बसता है तो मैंने डफली पैच कहे भी कई सारे अफ्रोट कर दें डफली पैच आप वहां से बना लेजेगा डफली का पैच या बने होंगे आपके पास उससी में आप बजा ले नमस्कार